हेलो गाईज, तो ये है मेरे आज का लंच और मुझे पता है कि आपको बहुत जादा टेस्टी लग रहा होगा जी हाँ, ये सिर्फ देखने में नहीं, खाने में भी बहुत जादा टेस्टी था बहुत जादा असान है, बस एक कप मसूर की दाल से बनाएए ये टेस्टी वाला सबजी और आप भे इस लंच को इंजोई कीजे, एक कप मसूर की दाल को मैंने यहाँ पर अच्छे से धो करके एक घंटे के लिए भीगो दिया था फिर उसके बाद हमें कुछ नहीं करना है, एक घंटे के बाद हम मसूर की दाल से सारा पानी अलग कर देंगे और इसका बना लेंगे एक गाढ़ा सा पेस्ट पेस्ट बनाते समय मैंने इसमें दो हरी मिर्च और एक इंच अद्रक का टुकड़ा भी डाल दिया है, इससे थोड़ा सा मिर्च और अद्रक का फ्लेवर आ जाता है इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर थिक बैटर जो है वो पिस चुका है अब इस बैटर में हम एड़ करेंगे हमारे बेसिक मसाले क्योंकि हमारा तो बिना मसालों के नहीं चल सकता बाबा, मसालों में ही तो स्वाद है तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर नमक एड़ कर दिया है, नमक स्वाद के अनुसार एड़ कीजे उसके साथ मैंने यहाँ पर एक छोटी चमच गोटा जीरा, आधी चमच हल्दी पाउडर, एक चमच जीरा धन्या पाउडर, आधी चमच गरम मसाला पाउडर और आधी चमच चाट मसाला पाउडर फिर मैं इसमें अट करूँगी प्याज मैं यहाँ पर हरा वाला प्याज अट कर रही हूँ क्योंकि अभी ठंडी के मौसम में हरा प्याज जो है आपको असानी से मिल जाता है अगर आपके पास हरा प्याज नहीं है तो आप याणि रेड वाले प्याज को भी आप इस्तमाल कर सकते हैं थोड़ा सा टेस्ट में फरक आता है मगर हरे प्याज से इसका स्वाद बहुत जादा बढ़िया आता है ऐसा मेरा मानना है आप एक बढ़ ट्राई करना उसके बाद आप खुजी जच करना कि आपको कैसे अच्छा लगा तो मैंने यहां पर सभ बाइल से चम्मच से पकोड़े डाल रही हूं आप इसके शेप पे मत जाहिए कहते हैं किसी भी बुख को उसके कवर से जज नहीं करनी चाहिए तो बस यहां पर भी वही होगा मैंने यहां पर फटा-फट पकोड़े तल लिये हैं चार से पांच मिनट में सारे पकोड़े त कर तयार हो गए थे उसके बाद मैं आपके साथ सेयर करूंगी कैसे मैंने इसका टेस्टी वाला ग्रेवी बनाया है आप पकोड़े को उलट पुलट कर अच्छे से तल ले ताकि अंदर से वो कच्छा ना रह जाए और यह ऐसे भी खाने में बहुत टेस्टी लग रहा था तो ह यह काफी जादा बन जाता है थोड़े से कॉंटिटी में तो यहाँ पर आप देखिए मैंने सारे पकोड़े तलकर निकाल लिए हैं अब ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पर दो चम्मस तेल कम कर दिया है साथ में फिर तेल तो गर्म ही था तो उसमें आट कर दिया है गोटिक, मसाले, एक चम्मस जीरा था, एक तेजपत्ता, एक सूखी मिर्च, आदी इंच दाल चिनी और एक बड़ा इलाची साथ में फिर थोड़ा सा हिंग एट कर दिया है और एक वड़ा चौप प्याच, प्याच को थोड़े दिर भून लेने के बाद फिर मैंने यहाँ पर एक बारी कटा हुआ हरा मिर्च और एक टमाटर चौप किया हुआ टमाटर के साथी साथ फिर मैंने हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है ये चम्मच जीरा धनिया पाउडर डाल दिया है और साथ में थोड़े दिर भुन लिया है अब मैं इसमें आट करूँगी अद्रक लेसन का पेस्ट फिर आट करने के बाद हमें 10-15 मिनट इसे भुन लेना है और फिर मैंने इसमें आट कर दिया है नमक नमक डालने के बाद क्या होगा कि सारे जो ये मसाले हैं टमाटर वगेरा प्याज वगेरा वो अच्छे से गल जाएंगे और फिर थोड़ा सा तेल जो है ये छोड़ देंगे मसाले तो हमने इसमें पानी आट करना है फिर मैंने इसमें पानी आट कर दिया यहाँ पर तो मैंने जो ब्रतन था उसी से पानी डाल करके और सारे उसी पानी कीशत्विया है फिर मैंने यहाँ पानी थोड़ा ज्यादा लगीगा तो मैं बतादू आपको 2-3 गलास पानी का इस्तेमाल यह इसे पानी किया है और भिबाहे सेट पमाद किया है मीडियम फ्लेम पर पांच मिनट के लिए उबा लेना है और पांच मिनट के बाद आप देखेंगे जो आपके पकोड़े है ये क्रिस्पी वाले वो एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट और बहुत ही जादा उसमें ग्रेवी जो है अच्छे से चला जाएगा और खाने में बहुत तेस्ट आएगा तो ये देखें पांच मिनट के बाद आपका पकोड़ा जो है वो ग्रेवी के साथ कितने अच्छे तरीके से घुल मिल गया है और मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पर काट करके ये दिखें कितना सॉफ्ट है अंदर से भी मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ ये देखें कितना स्पॉंजी सा लग रहा है इसमें हाँ यह लग रहा है ना बिल्कुल सूजी सा स्पॉंजी वाला तो यह बनकर बिल्कुल अच्छे से तयार हो गया है तो अब इसे हम फ्लेम बन कर देंगे और ढग करके 10 मिनट के बाद फिर हम सर्व करेंगे 10 मिनट के बाद आपका टेस्टी पकोड़े वाला सब्जी जो है वो बनकर तयार हो गया है इसे खाईए enjoy कीजे और अगर आपके कोई सुझाओं हो तो मुझे जरूर बताईए मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आते हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कीजे मेरे चैनल को subscribe की कीजे और मुझे motivate कीजे क्योंकि खाना बनाना मेरा होबी है मुझे बहुत पसंद आता है खाना बनाना अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं या फिर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है या कोई और भी सुझाओं हो आपके तो मेरे लिए वह बहुत जादा इंप